नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे सुशांत सिंह राजपूत केस में एक बार फिर से संदीप सिंह के ऊपर गिरी है गाज। संदीप सिंह को लेकर जांच एजेंसियां अलर्ट मोड पर आ गई हैं। जी हां, आपको बता दें, संदीप सिंह वही है दोस्तों जिसके ऊपर सुशांत सिंह राजपूत केस में कई तरह के गंभीर आरोप लगे थे। ये भी दावा किया जा रहा था कि संदीप सिंह की ही वजह से आज सुशांत सिंह राजपूत इस दुनिया में नहीं है। और तो और मैं आपको बता दूं, ये भी कहा जा रहा था कि संदीप सिंह सुशांत सिंह राजपूत की जासूसी कर रहा था और, और भी कई सारे बड़े और भयंकर आरोप संदीप सिंह के ऊपर लगे थे। ऐसे में दोस्तों उम्मीद की जा रही है कि अब संदीप सिंह की एक बार फिर से ना सिर्फ बुला करके इन्वेस्टिगेशन की जा सकती है, बल्कि संदीप सिंह को गिरफ्तार भी किया जा सकता है। दोस्तों, जिस तरह से संदीप सिंह आज तक सुशांत सिंह राजपूत केस में एक से बढ़कर एक बयान दे करके और जांच एजेंसियों को ऐसा लगता है कि गुमराह करने की कोशिश कर रहा है, ऐसे में सुशांत सिंह राजपूत केस में बहुत ज़रूरी है कि संदीप सिंह जैसे गुनहगार को जल्द से जल्द ना सिर्फ पकड़ा जाए, बल्कि ये भी साबित किया जाए कि संदीप सिंह ने सुशांत सिंह राजपूत के साथ क्या-क्या किया है। दोस्तों, ये सारी चीज़ें आसान तो नहीं रहने वाली हैं, लेकिन संदीप सिंह ने जिस तरह के कांड किए हैं उसके हिसाब से जांच एजेंसियों को थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन संदीप सिंह के खिलाफ सबूत मिल सकता है। मैं आपको बता दूं, एम्बुलेंस के ड्राइवर से संदीप सिंह को जब बात करते देखा गया था, तभी बहुत सारे लोगों ने संदीप सिंह के ऊपर शक किया था। सभी का कहना था कि जरूर सुशांत सिंह राजपूत केस में जो संदीप सिंह है वही जासूस है, लेकिन इसका खुलासा नहीं हो पाने की वजह से ही संदीप सिंह दोस्तों आज तक बचा रहा। लेकिन उम्मीद करते हैं कि जल्द ही अब इसकी गिरफ्तारी हो जाएगी। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।